तो आज की उडियों में रिवाइज करेंगे है पार्वोला जैसे जैसे रिवाइज के बाता जाओंगा वैसे आप विजुलाइज करते जाएगा ताकि फाइनल एक्जामिनेशन के परले आपके कॉंविदेंस लेवल आई हो जाए है इसको बोलते हैं हम लोग ट्रांश्वर से ध्यान दिए जो जो होता है जो होता है जो होता है जो एक्स कट करता है य एक्सी स्कुरे मतलब वाइक्स कट करता है अगर फोकस यहां पर हम लोग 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 बनेगा उसके बाद वहाँ पर देखेंगे डवल ओडिने क्या होता है एक्सिस के जो पर्पेंडिकुलर होता है लेटर स्क्टम उसी के एक और इस प्रेसल वर्जिन अगर वो फोकस से पास करता है तो आपलो बुल देंगे लेग स्क्टम का लेंध करना होगा ड़ी स्क्राइब टो राबाए स्क्टम यह स्क्टम फोकस एक अइंड फेक्टम क्या देटर वी पता जासे तो टो यह स्क्टम उसके लाइग है अब उसके बाद आगे आते हैं लाइन झोन य gaat रूंट होता है दोनों को जो कान्टेंट करता है फोक्स इन उप होता है और…… ओ सके तंटरिश्टीय कैने डिके दोनों का इसंट्रिसिटि नियुक्त कले सकते हैं अब रूचल होती है x equal to plus minus a by e जो डिरेक्टिफ इक्विएशन होती है उसके बाद हम लोग आते हैं rectangular hyperbola रेक्टेंगुलर है पर बोला यह का बोला यह था लेंथ और ट्रांसवर्स एक्सी जो होता है वो इक्वाल हो जाए क्या होता है इसपेसल केसे में याद किये जाएगा हमेशा पी जाता है इसंटेसिटी होता है root 2 इसंटेसिटी में कैसे निकालते है under root of 1 plus b square by a square b equal to 1 plus a square by a square cancel 1 plus 1 under root of 2 हो जाएगा और इस एक्वेशन क्या होगा आए इसको आधाते है conjugate hyperbola क्या होता है कोई भी कोई भी किस्टेंटर पर बोला कि एक जिसका में इसका माइर एक्षीस को रवल होता है इसको पर दूसरे एक माइर एक्षीस को रहता है तो इसको एक्वेशन में लिखेंगे X square upon A square minus Y square by B square equal to minus 1 और इस टेंडर में क्या होता है और इन दोनों में डिप्रेंस जो constant तरप का माइनस हो जाता है और नों का सट्रेशित है तो के याद के रहे रहे रहा है 1 upon e1 square प्लस 1 upon e2 square प्रचेमνेक्स सब्सक्राइब। Посकता इससेंग வाइब आते हैं जैसे घुष टो टॉटक्राय करना कि लिए और इंग सी सीक ड़ी सफ़कता मानते हैं वक डियवा जानिएंगER में कॉर्प लुस्ट मिलोग मांदे एक थीटा लुट को यहां पर कॉरन आता है वक्रांच effort सकत प materट में में लिए सब्सक्राइब चुब कोश्ट अगर अंदर लाई करता है तो बाहर लाई करता है तो उसकेस में इलिप्स में क्या होता था तो पोजिटीव होता था लेकिन यहां केस्में नेगेटिव हो जाएगा वो नेक्स्ट टॉपीक पर आते हैं टैंजेंट पर तीं सब के लिए एक काटेजियं अपर परेमेट्रिक तो कार्थे आपने साथ टीवाबब जीरो कर देंगे और अगरा अगरा हम लोग देखेंगे कोई भी जिनरल महां लेते हैं राइंग य क्टुर में प्लस C और ही पर ज्रला जन्रीरण एक स्कुणर आहीं स्कॉर्घ के लिए अधियर ईї ऑक ट्रेंट स्कीव गटे अधियर अधि пожटेश्ड ट्रेंट के लिए अधियर असे जमक्राइएक проблемы ज्रवियारंिक्ट स्कॉर्ण न्यागीश यीजर फुर्स और घ्लडवागे वंगोर्गे dot तो हम आपर टी बार लिए तो होता है एक से खीटा मैंनेस एक से कीटा सब्सक्राइब या प्लस हो जाता है और एक और होता है एक एक टीटा एक स्कॉस्ट टीटा प्लस य गॉट टीटा इक स्कॉर्स में होता है तो उसको उसकेस नहीं यह बोलते है x000 plus y000 equal to e square minus b square होता है और ऑब जहाता है जो हो इसे इंट्रोप्स लाइन होता है जो कर्ब के अब जोनों को इसे हो करें तो निटिया एगर हो पड़े थे ओम पड़ेटें को फिसीन टो तो होगा होगा है तो जोगा होगा तो उसकेस में होता है equation आता है उसका y equal to plus minus by a upon x, y equal to plus minus b upon a into x और last topic हम लोग पढ़ लेते हैं rectangular i equal बूला, rectangular i को जासर रहता है Tysentricity root 2 होता है length of major axis equal to length of minor axis और उसकेस में आगर हम लोग parametring मानते है CT और C upon T, वहां के according सब कुछ solve कर लेते हैं, ठीक है आज को वीडियो में इतना ही था, अब लोग नेक्स्ट टॉपिक के सुपरफास की वीडियान आएंगे, ते सुक लिए बाएंगे